हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में प्रकाश के परावर्तन नाम के चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है Mirror, जिसको हिंदी में बोलते हैं दर्पण। ये टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आप इस टॉपिक में जानेंगे, इस वीडियो में जानेंगे कि आप जिस शीशे में अपने चेहरे को देखते हैं वो शीशा कौन सा दर्पण है। तो शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि दर्पण क्या है। दर्पण यानी कि Mirror क्या है। आप अपने चेहरे को जिस शीशे में देख पाते हैं हर रोज़, वो शीशा दर्पण कहलाता है। उस शीशे को हम बोलते हैं Mirror, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। अब दर्पण को परिभाषित करना है तो आप कैसे परिभाषित करेंगे? दर्पण वह पॉलिश की हुई तथा चिकनी सतह है जिस पर प्रकाश का परावर्तन संभव होता है। आपको समझाने के लिए मैं स्क्रीन पर दिखा रही हूँ कि आप अपने चेहरे को हर रोज़ जिस शीशे में देख पाते हैं वो शीशे का आगे वाला चिकना सतह, वो शीशे का आगे वाला चिकना सतह जिस पर आप अपना इमेज देख पाते हैं और जिस पर प्रकाश का परावर्तन संभव है। मतलब प्रकाश का परावर्तन मतलब होता है प्रकाश का किसी सतह से टकराकर वापस लौटना। तो उस चिकने सतह पर प्रकाश का परावर्तन होता है और प्रकाश का परावर्तन तभी संभव है जब उस शीशे का पीछे वाला सतह पॉलिश किया हुआ हो। जब तक पीछे वाला सतह पॉलिश किया हुआ नहीं रहेगा तब तक प्रकाश का परावर्तन नहीं होगा और तब हम अपना इमेज नहीं देख पाएंगे। तो प्रकाश का परावर्तन होने के लिए दर्पण का पीछे वाला भाग पॉलिश किया होना चाहिए, इसीलिए दर्पण को, दर्पण का पीछे वाला भाग पॉलिश सतह होता है, जिसको बोलते हैं हम पॉलिश सतह। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब जो चिकना सतह है जिस पर प्रकाश का परावर्तन होता है और जिसमें हम अपना इमेज देख पाते हैं, उस सतह को बोलते हैं हम परावर्तक सतह। तो इसीलिए मैं इस डिफिनेशन में बोली हूँ कि दर्पण वह परावर्तक तथा चिकना सतह है जिस पर प्रकाश का परावर्तन संभव है। अब मैं इस डिफिनेशन को लिख देती हूँ ताकि आप याद कर कर एग्जाम में लिख सकें। लिखेंगे दर्पण, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं Mirror. दर्पण वह पॉलिश है। यहाँ पर मैं डिफिनेशन के लिख दी हूँ कि दर्पण वह पॉलिश की हुई तथा परावर्तक सतह है जिस पर प्रकाश का परावर्तन संभव है, संभव है और जिसमें किसी भी वस्तु का, सॉरी, किसी भी वस्तु, किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। दर्पण वह पॉलिश की हुई तथा परावर्तक सतह है जिस पर प्रकाश का परावर्तन संभव है और जिसमें किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब हम समझेंगे दर्पण के प्रकार। देखिए, जो दर्पण होता है वो दो प्रकार का होता है। Mirror दो प्रकार का होता है। पहला होता है पहला होता है समतल दर्पण। पहला होता है समतल दर्पण, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं plane mirror, plane mirror, ठीक है। और दूसरा होता है गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण को इंग्लिश में बोलते हैं spherical mirror. अब हम समतल दर्पण के बारे में पढ़ेंगे। समतल दर्पण वह दर्पण जिसका परावर्तक सतह समतल होता है, जिसका परावर्तक सतह प्लेन होता है, जिसका परावर्तक सतह बराबर होता है। मतलब आप अपने चेहरे को हर रोज जिस शीशे में देखते हैं ना, वो सम वो दर्पण समतल दर्पण होता है। मतलब आप चेहरे को अपने अपने चेहरे को जिस शीशे में देखते हैं वो बिल्कुल इस तरह प्लेन होता है। और ये जिसमें आप अपना चेहरा देखते हैं वो होता है परावर्तक सतह, और उसका पीछे वाला भाग जो पॉलिश किया हुआ होता है वो कहलाता है पॉलिश सतह। और ये जो मैं डॉट डॉट दे रही हूँ ये डिजाइन नहीं है, इसको फिजिक्स में की भाषा में बोलते हैं पॉलिश करना, और इसको बोलते हैं पॉलिश सतह। तो आप अपने चेहरे को हर रोज़ जिस शीशे में देखते हैं वो चेहरा वो दर्पण समतल दर्पण कहलाता है। अब मैं इसका डिफिनेशन लिखूं तो कुछ इस तरह से होगा। वह दर्पण जिसका परावर्तक सतह परावर्तक सतह समतल हो, उस दर्पण को उस दर्पण को समतल दर्पण कहते हैं, समतल दर्पण कहते हैं।
लिख दी हूँ, वह दर्पण जिसका परावर्तक सतह समतल हो उस दर्पण को समतल दर्पण कहते हैं। अब हम बात करते हैं गोलीय दर्पण की। गोलीय दर्पण वह दर्पण जिसका परावर्तक सतह एक खोखले गोले का भाग होता है। मतलब उस गो, उस दर्पण को देखकर ऐसा लगता है कि वो एक गोले का भाग है। जैसा कि मैं आपको एग्जाम्पल देकर समझाती हूँ, वो है ये चम्मच। आप इस चम्मच को देख पा रहे हैं ना, इस चम्मच को फ्रंट साइड से देखिए, ये देखिए, इस इस चम्मच को देखकर लग रहा है कि ये जो चम्मच है ये किसी गोले का भाग है। अगर मैं इसको बोर्ड पर बनाऊं, इस इसको मैं बोर्ड पर बनाऊं तो कुछ इस तरह से होगा। इस तरह से चम्मच है, देखिए बिल्कुल चम्मच की तरह बनाई हूँ। अब मैं इस चम्मच को रख देती हूँ। अब ये जो चम्मच का सिर्फ इतना भाग आप देखिए, इस चम्मच में भी आप अपना प्रतिबिंब देख पाते हैं। ये जो चम्मच है इस चम्मच में भी आप प्रतिबिंब देख पाते हैं। और अब मैं यहाँ पर समझाती हूँ, इस चम्मच का ये ऊपर वाला भाग होता है वो ऐसा लग रहा है कि ये किसी गोले का भाग है। देखिए मैं इसको पूरा सर्किल पूरा कर दी, किसी गोले का भाग है। मतलब ऐसा लग रहा है कि ये किसी गोले से काट लिया गया है और तब इस चम्मच को बनाया गया है। बिल्कुल उसी तरह दर्पण होता है। दर्पण एक गोलीय दर्पण होता है। गोलीय दर्पण वैसा होता है जैसे कि वो दर्पण किसी गोले से काट लीजिए काट लिया गया है, खोखले गोले से काट लिया गया है, तब उस गोलीय दर्पण को बनाया गया है। तो गोलीय दर्पण समझ में आ गया कि वह दर्पण जिसका परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का भाग होता है, मतलब देखकर ऐसा लगता है कि वो किसी गोले से काट लिया गया है, तब उस दर्पण को बनाया गया है। तो मैं इसका डिफिनेशन लिख देती हूँ मिटाकर। वह दर्पण जिसका परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का, उस दर्पण को गोलीय दर्पण कहते हैं, spherical mirror कहते हैं, गोलीय दर्पण कहते हैं। वह दर्पण जिसका परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का भाग होता है उस दर्पण को हम गोलीय दर्पण कहते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब गोलीय दर्पण दो प्रकार का होता है, मतलब जो गोला होता है गोलीय दर्पण, जो गोला को काट कर गोलीय दर्पण बनाया गया है वो गोलीय दर्पण दो प्रकार का होता है। तो उसको हम समझ लेते हैं मिटाकर।
अब गोलीय दर्पण दो प्रकार का होता है, वो हम समझ लेते हैं। यहाँ पर लिख देती हूँ गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण दो प्रकार का होता है। पहला होता है अवतल दर्पण, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं concave mirror. अवतल दर्पण को इंग्लिश में बोलते हैं concave mirror. और दूसरा होता है उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण को इंग्लिश में बोलते हैं convex mirror. ठीक है, अब हम पढ़ेंगे अवतल दर्पण क्या है। तो अवतल दर्पण वह गोलीय दर्पण है, क्योंकि ये जो अवतल दर्पण होता है ये भी कहीं ना कहीं गोलीय दर्पण का एक पार्ट है, इसीलिए अवतल दर्पण वह गोलीय दर्पण है जिसका परावर्तक सतह अंदर की तरफ होता है, मतलब जिसमें प्रकाश का परावर्तन अंदर की तरफ होता है। मैं आपको समझाऊं तो कुछ इस तरह से होता है, और इसको गोल बना दे रही हूँ मैं इस तरह से, और इसका बाहर का जो भाग होता है वो पॉलिश किया हुआ होता है, और अंदर सिर्फ अवतल दर्पण में अंदर की तरफ से ही प्रकाश का परावर्तन होता है, अंदर की तरफ से ही आपका इमेज दिखेगा। जैसे कि यहाँ से कोई प्रकाश किरण सिर्फ अंदर की तरफ से टकराएगी, बाहर पॉलिश किया हुआ होता है। तो इस प्रकार के दर्पण को हम बोलते हैं अवतल दर्पण। ठीक है, इसको इस तरह भी हम बना सकते हैं और इस बाहर से पॉलिश कर सकते हैं। बस आपको ध्यान क्या देना है, आपको ध्यान ये देना है कि जब प्रकाश किरण जो परावर्तक सतह है वो अंदर की तरफ हो। अवतल दर्पण में परावर्तक सतह अंदर की तरफ होता है, अंदर की तरफ प्रकाश का परावर्तन होता है। यहाँ तक क्लियर है। दूसरा है उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण में जो गोलीय दर्पण, वह गोलीय दर्पण होता है जिसका परावर्तक सतह बाहर की तरफ होता है, इस तरह से इसका परावर्तक सतह बाहर की ओर होता है और अंदर का होता है पॉलिश सतह। ठीक है, और ये बाहर वाला सतह होता है परावर्तक सतह, मतलब इस बाहर वाली सतह पर प्रकाश टकरा कर वापस जाती है। इसको इस तरह भी बना सकते हैं। बस आपको ध्यान देना है कि वो इसका परावर्तक सतह बाहर की तरह उठा हुआ हो। अवतल दर्पण में जो परावर्तक सतह होता है वो उठा हुआ होता है, उठे हुए भाग पर प्रकाश का परावर्तन होता है। यहाँ तक क्लियर है। मतलब आपको एक और एक और ट्रिक से समझाने की कोशिश करूँ तो आप एक गोला ले लीजिए इस तरह का, यहाँ पर एक गोला मैं बना रही हूँ और इस गोले को बाहर से पॉलिश कर दीजिए और समझ लीजिए अंदर से खोखला है और बाहर से पॉलिश कर दीजिए। अब ये अंदर का परावर्तक सतह हो गया और बाहर का पॉलिश हो गया। अब इसको काट दिया जाए तब बिल्कुल ये जो भाग है इस अवतल दर्पण की तरह दिखने लगा। तो वैसा दर्पण जिसका परावर्तक सतह अंदर की तरफ होता है वो अवतल दर्पण। अगर हम इस गोले को अंदर की तरफ से पॉलिश कर दें और बाहर से बाहर से परावर्तक सतह रखें तो उस दर्पण को बोलेंगे, बाहर से परावर्तक सतह रखें और इसको काट दें तो ये जो भाग निकलेगा वो बिल्कुल उत्तल दर्पण की तरह दिखेगा। तो वैसा दर्पण जिसका परावर्तक सतह ऊपर की ओर होता है उस दर्पण को बोलते हैं हम उत्तल दर्पण। अब इन दोनों का मैं डिफिनेशन लिख देती हूँ। अब मैं अवतल दर्पण का डिफिनेशन लिख देती हूँ। लिखेंगे वह दर्पण, वह गोलीय दर्पण, वह गोलीय दर्पण, मैं यहाँ पर लिख दी हूँ कि वह गोलीय दर्पण जिसमें प्रकाश का परावर्तन उसके भीतरी सतह से होता है उस दर्पण को गोलीय दर्पण कहते हैं। मतलब इस तरह बनाइए या फिर इस तरह बनाइए, सिर्फ प्रकाश जो परावर्तक सतह है वो अंदर की तरफ से होना चाहिए, उस दर्पण को बोलेंगे हम अवतल दर्पण। ठीक, अब दूसरा मैं लिखती हूँ उत्तल दर्पण का डिफिनेशन। वह दर्पण, वह गोलीय दर्पण, वह गोलीय दर्पण है। अब मैं यहाँ पर उत्तल दर्पण का डिफिनेशन लिख दी हूँ कि वह गोलीय दर्पण जिस पर प्रकाश का परावर्तन उसके बाहरी सतह से होता है उस दर्पण को हम बोलते हैं उत्तल दर्पण। मतलब ये गोलीय दर्पण है और इस दर्पण का अगर परावर्तक सतह बाहर की तरफ हो और पॉलिश किया हुआ सतह अंदर की तरफ हो तो इस प्रकार के दर्पण को बोलेंगे और उत्तल दर्पण, या फिर इसको आप इस तरह से भी बना सकते हैं, बस परावर्तक सतह बाहर की तरफ होना चाहिए, तो इस प्रकार के दर्पण को बोलेंगे हम उत्तल दर्पण। ठीक है, यहाँ तक आपको अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण दोनों समझ में आ गया। अब मैं अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण समझ में आ गया ना। अब मैं आपको आने वाले वीडियो में ये बताऊंगी कि ध्रुव क्या है, वक्रता केंद्र क्या है, वक्रता त्रिज्या क्या है, मुख्य अक्ष क्या है, फोकस बिंदु क्या है, इत्यादि बहुत सारे टॉपिक हैं जो आपको आने वाले वीडियो में पढ़ने को मिलेंगे। मैं इन सारे टॉपिक को आने वाले वीडियो में पढ़ाऊंगी। तब तक के लिए बाय।